स्वागत है दोस्तों आपका IT study team पर। makhanlal Chaturvedi vishwavidyalay ने डीसी का टाइम टेबल जारी कर दिया है। DCA first semester का टाइम टेबल मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया है। इस वीडियो में आपको DCA सेकंड सेमेस्टर का टाइम टेबल बताऊंगी। यदि आपने फर्स्ट सेमेस्टर का टाइम टेबल नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस वीडियो में आपको डीसीए सेकंड सेमेस्टर का paper ka time table बताऊंगी। और दोस्तों मैंने आपको DCA first semester के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए हैं कंप्यूटर_फंडामेंटल के, आपको वो क्वेश्चन कर लेना, आईएमपी क्वेश्चन है दोस्तों। और डीसीए सेकंड सेमेस्टर के भी मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए हैं it trends के। हंड्रेड परसेंट आपको इन क्वेश्चन में से paper में देखने को मिल जाएंगे दोस्तों, ठीक है। उन क्वेश्चन को आप जरूर कर लीजिएगा। यदि आपने अभी तक नहीं किए हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर देख सकते हो। इस वीडियो में आपको टाइम टेबल बताएंगे। और यदि दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। इस वीडियो में आपको डीसीए सेकंड सेमेस्टर का टाइम टेबल बताऊंगी। जैसे कि आप देख सकते हो सात जून दो हज़ार बाईस को it trends का paper है दोस्तों, फर्स्ट सब्जेक्ट का, और आपका टाइम रहेगा दो बजे से पाँच बजे तक, ठीक है। और सेकंड paper है आपका दस जून को है दोस्तों, उसका टाइम भी आपका यही रहेगा। सेकंड सब्जेक्ट है आपका इंटरनेट एंड ई कॉमर्स, तेरह जून दो हज़ार बाईस को है दोस्तों। डीसी थर्ड सब्जेक्ट है आपका डीटीपी, इसका फुल फॉर्म होता है डेस्कटॉप पब्लिशिंग या मल्टीमीडिया विथ कोरल ड्रा, ठीक है। ये टाइम टेबल है दोस्तों, आप इसको अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आप देख लीजिएगा, अंत तक बने रहिएगा। इस वीडियो में आपको सूचनाएं बताऊंगी, क्या-क्या सूचनाएं टाइम टेबल में जारी की गई हैं, इन सूचनाएं को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। पहले नंबर पर दी गई है, सभी छात्र बकाया फीस तुरंत जमा करें, फीस क्लियर होने के उपरांत ही एडमिट कार्ड दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। यदि आपने अभी तक फीस जमा नहीं करवाई है तो आप तुरंत फीस जमा करवा दीजिएगा। सेकंड है, एडमिट कार्ड में अनुमति नहीं है, एडमिट कार्ड के बिना परीक्षा हॉल में अनुमति नहीं है। थर्ड सूचना दी गई है, परीक्षा केंद्र की जानकारी एडमिट कार्ड पर अंकित है और आपको इसकी और जानकारी एडमिट कार्ड में मिल जाएगी, ठीक है। और अगला है, एग्ज़ाम की तैयारी गंभीरता से प्रारंभ करें। इस बात पर विशेष ध्यान देना है दोस्तों, एग्ज़ाम की तैयारी आपको गंभीरता से करना है। पिछली बार paper आपके ओपन बुक से हो गए थे कोविड नाइन्टीन के चलते, इसलिए आपको को paper की तैयारी अच्छे से करना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और मैंने आपको इसके फर्स्ट सब्जेक्ट के it trends के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए हैं, यदि आपने नहीं देखे तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। और डीटीपी और इंटरनेट एंड ई कॉमर्स की मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगी, इसलिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।